जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 24 जुलाई और 25 जुलाई 2023 के तुला राशि फल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे होने वाले हैं, इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति और ग्रह नक्षत्रों की स्थिति, साथ में योग जो बनेंगे उनका प्रभाव आपकी दिनचर्या पर कैसा होगा, सारी जानकारी मिलेगी आपको इस वीडियो में आपके जीवन से जुड़े हर एक क्षेत्र के बारे में। फिर वो आपका स्वास्थ्य हो, धन संपत्ति को लेकर हो, परिवार को लेकर हो, नौकरी को लेकर हो, दुकानदारी को लेकर हो या प्रेम जीवन को लेकर हो। तो वीडियो को लास्ट तक देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहती हैं। तो चलिए पहले इन दो दिनों के तिथि, नक्षत्र और योग के बारे में जान लेते हैं। अब ये जो 24 जुलाई है ये सोमवार का दिन है। सावन का सोमवार भगवान शिव का प्रिय दिन होने वाला है। शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि रहेगी और हस्त नक्षत्र रहेगा। बहुत ही शुभ नक्षत्र है, इसके स्वामी सूर्यदेव होते हैं। शिव नाम का योग बना हुआ है, ये योग भी शुभ योगों की श्रेणी में आता है। चंद्रमा है बुध की राशि कन्या राशि में और सूर्य है चंद्र की राशि कर्क राशि में। और यहाँ चंद्रमा सूर्य जो हैं कर्क राशि में हैं और पुष्य नक्षत्र में भी हैं। इसके अलावा इस दिन रवि योग भी बना हुआ है। अब 25 जुलाई, तो ये जो दिन है ये मंगलवार का दिन है। मंगला गौरी व्रत, शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि और चित्रा नक्षत्र रहेगा। ये दिन बहुत ही शुभ दिन है। जैसे सावन का सोमवार बहुत महत्वपूर्ण होता है, वैसे ही ये मंगलवार का दिन बहुत महत्वपूर्ण होता है। माँ पार्वती के गौरी रूप की इस दिन आराधना की जाती है, व्रत किया जाता है। सिद्ध नाम का योग बना हुआ है जो बहुत ही शुभ है और साथ में चंद्रमा भी इस दिन राशि बदल कर आ जाएंगे तुला राशि में, केतु के साथ चंद्र की युति हो जाएगी और साथ में सूर्य कर्क राशि में है ही और पुष्य नक्षत्र में। इसके अलावा इस दिन द्विपुष्कर योग भी बनेगा जो काफी अच्छा योग कहा जाता है। अब यहाँ एक और परिवर्तन है जो 25 जुलाई को होगा और वो है बुध देव का। बुध जो अभी तक कर्क राशि में सूर्य के साथ बुधादित्य राजयोग बना रहे थे, वो आज सिंह राशि में प्रवेश कर जाएंगे। और सिंह राशि में पहले से कौन मौजूद हैं? शुक्रदेव मौजूद हैं और मंगल मौजूद हैं। तो यहाँ बुध के राशि परिवर्तन से त्रिग्रही योग तो बनेगा ही, साथ में बनेगा लक्ष्मी नारायण योग। अब लक्ष्मी नारायण योग हो और उस योग का प्रभाव ना हो, साथ में द्विपुष्कर योग जैसा योग भी बना हुआ हो तो कह नहीं सकते। तो अब चलिए जान लेते हैं विस्तार से इन योगों के द्वारा कैसे प्रभाव होंगे, क्या शुभ रंग, क्या शुभ समय और क्या उपाय आप कर सकते हैं। तो मैं पहले बात करूंगी 24 जुलाई के बारे में। 24 जुलाई का दिन आपके लिए कैसा है? धन संपत्ति को लेकर आज का दिन बहुत अच्छा बना हुआ है। स्वास्थ्य आपका अच्छा रहेगा, यानी आप अगर अपने आहार पर, अपने खाने पीने पर थोड़ा नियंत्रण रखेंगे तो आप चुस्त रहेंगे, दुरुस्त रहेंगे और काफी अच्छे फील कर पाएंगे खुद को।
जो इस राशि के व्यापारी हैं उनको आज मुनाफा होने का योग है। कई व्यापारियों के चेहरे पर आज का मुनाफा बहुत ज्यादा खुशी लेकर आ सकता है। लोगों और उनके इरादों के बारे में जल्दबाजी में फैसला बिल्कुल ना लें। किसी भी चीज़ पर किसी भी फैसले को लेने से पहले कई बार सोच लें। हो सकता है कि वो दबाव में हो और उन्हें आपकी सहानुभूति की आवश्यकता हो, विश्वास की ज़रूरत हो, तो थोड़ा सा ध्यान आपको ज़रूर रखना है। और आपका जो अनुभव है ना, उस अनुभव के बेस पर भी आप काफ़ी कुछ चीज़ें जो हैं वो अच्छे कर पाएंगे। आज आप लंबे समय से अटके कई सारे छोटे छोटे लेकिन अहम काम, उनको निपटाने में आज आपको कामयाबी हासिल होगी। यात्राओं का योग है, यात्रा के मौकों को हाथ से नहीं देना चाहिए और कामकाजी यात्राएं हैं तो बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि ये यात्राएं कहीं ना कहीं बेनिफिट देने वाली होती हैं। अहम काम निपटाने में कामयाबी हासिल होगी। वैवाहिक जीवन जो है वो अच्छा रहने वाला है। वैवाहिक जीवन में जो उतार चढ़ाव की स्थिति अगर बनी थी तो आज का दिन ऐसा है कि एक दूसरे को प्रेम से सराहने का ये अच्छा दिन है। एक दूसरे को प्रेम की अनुभूति आप करा सकते हैं, एक दूसरे की बातों को आप महत्वपूर्ण बना सकते हैं अपने एक दूसरे पर ध्यान देकर। इसके अलावा अगर आप किसी मीटिंग वगैरह में जाते हैं तो अपनी वाणी का अच्छे से आपको ध्यान रखना है। वाणी व्यवहार दोनों में संयम रखने की आवश्यकता होगी। आप कुछ बातों को लेकर थोड़े भावुक हो सकते हैं। देखिए, वाणी जितनी सरल होगी, स्वभाव जितना सरल होगा, उतनी ज़्यादा चीज़ें आपके अच्छी रहेंगी। संतान की सफलता मन को हर्षित करने वाली है। प्रेम में इमोशन बड़ा कूट कूट कर आज भरा होगा। वैसे भी इमोशन का ही प्रेम होता है, तो इमोशन आज काफ़ी प्रभावी रह सकता है आपके लिए। आपकी संतान है, संतान की सफलता से मन हर्षित होगा। किसी न किसी तरह की सफलता आज मिलने वाली है। प्रेम भरा वैवाहिक जीवन काफी अच्छा रहेगा। जो लोग के घर पे बहुत ज़्यादा झगड़े होते रहते हैं, झगड़ों से फुर्सत नहीं मिलती है, आज उनके लिए काफ़ी अच्छा दिन मैं कह सकती हूँ, क्योंकि कहीं ना कहीं जो ग्रह हैं वो उनकी उस चीज़ को थोड़ा कम करने का प्रयास करेंगे, लेकिन थोड़ा आपको अपने आप पर खुद पर भी कंट्रोल ज़रूर रखना होगा। और इस दिन देखिए जो योग हैं वो काफ़ी अच्छे बने हुए हैं। सिद्ध नाम का योग बना हुआ है इस दिन, और साथ में चंद्रमा की जो स्थिति है वो इस दिन इस ये तुला राशि कन्या राशि में ही है आपके, यानी कि लगन में ही है। और ये जो दिन रहेगा इस दिन जो दोपहर का समय है वो आपके लिए काफ़ी अच्छा रहने वाला है। दो बजे के बाद का समय काफ़ी अच्छा रहेगा। आप अपने कुछ महत्वपूर्ण कामों को इस समय में अंजाम दे सकते हैं और जो गुलाबी रंग है वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ रहने वाला है। वैसे सावन का सोमवार का दिन है तो इस दिन भगवान शिव की आराधना करें, उन्हें उनकी प्रिय वस्तुओं से उनका अभिषेक करें और शिव के पंचाक्षरी मंत्र या फिर महामृत्युंजय मंत्र का जप आप जरूर करें। अब बात कर लेते हैं 25 जुलाई के बारे में, जो बहुत महत्वपूर्ण है।
पहला तो इस दिन लक्ष्मी नारायण योग बनेगा, दूसरा इस दिन द्विपुष्कर योग बनेगा, तीसरा इस दिन त्रिग्रही योग भी बनेगा। तो काफ़ी महत्वपूर्ण दिन है और केतु और साथ में तुला राशि में केतु और चंद्र की युति भी होगी। तो आज का दिन जो है आप समय का लाभ उठा पाएंगे और इस विचार पर भी आप, इस बात पर भी आप विचार कर सकते हैं कि आप अपने काम से असल में चाहते क्या हैं। अगर आपको लगता है कि काम का जो फल है वो आपको आपके अनुसार नहीं मिल रहा है तो आपको इस पर एक बार फिर से विचार करना चाहिए। कुछ चीज़ें अगर आप बदलना चाहते हैं, बदलाव लाना चाहते हैं तो उस पर ध्यान देनी चाहिए। बाकी अगर ज़मीन या संपत्ति खरीदने का आपके बड़े जोर शोर से अगर कवायद चल रही थी और विवाद थोड़े बहुत उखड़े हुए थे, विवाद सामने आ रहे थे, तो उनको पहले शांत होने का आपको इंतज़ार करना है, उसके बाद ही किसी सौदे पर आपको हामी भरनी होगी। आपने जो परिश्रम किया है, शुरुआती दौर में जो आपने परिश्रम किया, उनका जो रिजल्ट है वो ज़रूर आपको पॉजिटिव देखने को मिलेगा। इसलिए हताश देखिए बिल्कुल भी नहीं होना है। द्विपुष्कर योग है, कहीं ना कहीं बहुत अच्छा योग ये बना हुआ है, साथ में लक्ष्मी नारायण योग भी है, उसका रिजल्ट भी आपको अच्छा मिलेगा। कोई भी निर्णय लेते हैं तो भली भली भांति प्रकार से जान लें, जल्दबाजी में कोई कार्य ना करें। धर्म कर्म के प्रति आस्था बढ़ेगी, पारिवारिक वातावरण बहुत अच्छा रहेगा, कार्य कुशलता में बढ़ोतरी होगी। इसके अलावा इस दिन लक्ष्मी नारायण योग भी बना हुआ है और ये योग बहुत पावरफुल है। माँ लक्ष्मी भगवान विष्णु की आराधना इस दिन करें और एक शुभ संयोग ये है कि इस दिन मंगला गौरी व्रत भी है, तो माँ का आशीर्वाद तो आपको मिलेगा ही मिलेगा। प्रेम के जीवन में आज का दिन रोमांच से भरा हुआ रहेगा। आप में से कुछ लोगों को पुराना प्यार भी आप आज वापस मिल सकता है और जीवन साथी का आकर्षण आज आपको अपनी तरफ खींचता हुआ भी दिखेगा। यानी आज के दिन चीजें जो हैं वो बहुत अच्छे से आप मैनेज कर पाएंगे। बस आपको भगवान शिव की आराधना तो करनी है, साथ में आपको जो ये लक्ष्मी नारायण योग है, भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी की आराधना भी करनी है। माँ लक्ष्मी को आज आप लाल पुष्प जरूर चढ़ाएं और इस योग का पूर्ण लाभ आप प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।